यूपी में ग्राम पंचायत का चुनाव यानी ग्राम प्रधान का चुनाव, बीडीसी का चुनाव और जिला पंचायत सदस्य का चुनाव, ये 2025 में कब होगा, मैं इसके बारे में आज बताने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले तो मैं 2025 के मई महीने में या जून महीने में 2025 के मई या जून में ही ग्राम पंचायत का चुनाव होगा। अब इसके पीछे का कारण क्या है, लॉजिक क्या है, उसके बारे में थोड़ा सा मैं बात कर लेता हूँ। देखो, इसके पीछे लॉजिक यही है कि जो पिछली बार चुनाव संपन्न हुआ था वो चुनाव छः महीना सात महीना देरी से हुआ था। तो अगर एक दिन कोई कार्य देरी से हो गया तो उसी देरी वाले समय को ही आगे के लिए निर्धारित समय तो मान नहीं लिया जाएगा। जिस तरीके से अगर आप अपने ऑफिस में किसी दिन एक घंटा लेट से आते हैं, आपके ऑफिस का टाइम मान लीजिए दस बजे है और किसी दिन आप गलती से जानबूझ के या किसी भी कारण से ग्यारह बजे आते हैं, तो क्या आप अगले दिन से अपने ऑफिस का टाइम ग्यारह बजे मान लेंगे कि अब आपका टाइम ग्यारह बजे हो गया, हमेशा आप ग्यारह बजे जाएंगे? ऐसा तो होगा नहीं। अगले दिन जब आपकी बारी आएगी ऑफिस आने की तो आप निर्धारित समय पर ही आएंगे। तो इस तर्क के अनुसार, इस कुतर्क के अनुसार, इस वितर्क के अनुसार मैं ये कह सकता हूँ कि 2025 के मई जून में ही पंचायत राज चुनाव प्रधान पद के लिए, बीडीसी के लिए, जिला पंचायत सदस्य के लिए, ये तीनों जो चुनाव एक साथ हुए थे फिर एक साथ होंगे। बस आप अगर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं या आप अभी वर्तमान में ग्राम प्रधान हैं, तो मेरी वीडियो अगर आपने जानबूझ के या गलती से देखा तो इस बात को यकीन में लेकर ही आप अपना कार्यकाल संभालिए, या अगर आप इस बार के नए उम्मीदवार हैं तो उस तिथि को लेकर ही आप अपने चुनाव की तैयारी कीजिए। ये मैंने अपने व्यक्तिगत बुद्धि विवेक अनुस-, के अनुसार बता रहा, बताया हूँ। और ये चीज़ कहीं चुनाव आयोग की तरफ से ऑफिशियल अलाउड नहीं है कि जो बात मैं बता रहा हूँ वो ही सत्य है। बट एक होता है ना कि पूर्वानुमान लगाना, तो ये मेरा पूर्वानुमान है, ये मेरा तर्क है, अपना व्यक्तिगत तर्क है। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, क्या कहते हैं, आप अपनी राय कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि <clears throat> हो सकता है कि आपका तर्क मेरे तर्क से ज़्यादा बेहतर हो। हो सकता है आपका पूर्वानुमान मेरे अनुमान से ज़्यादा बेहतर हो। तो gram panchayat chunav से रिलेटेड जितनी भी जानकारी मुझे मिलती है तो मैं आपको इस चैनल पर समय समय पर देता रहता हूँ। कोशिश यही रहेगी कि अब लगातार आपको वीडियोस दूँ, चुनाव लड़ने से संबंधित, चुनाव जीतने से संबंधित, नए नियमावली से संबंधित, तिथि से संबंधित, पर्चा दाखिला से संबंधित, मतदाताओं को अपने पक्ष में करने से संबंधित। अगर आप दूसरे नंबर के प्रत्याशी इस बार रहे, जीते हुए नहीं है लेकिन दूसरे नंबर पे आप हैं, तो इस बार के चुनाव में आप एक नंबर पे कैसे आएंगे, और अगर आपने चुनाव जीत ही लिया है तो अगली बार फिर से आप कैसे ग्राम प्रधान बनेंगे, इसके बारे में जो भी मेरे पास विचार हैं मैं अपने विचारों को सोशल मीडिया यूट्यूब के माध्यम से आप तक पहुंचाता रहूंगा। जहां पर लगे कि मैं गलत बोल रहा हूं कमेंट में लिखिएगा, सम्मान के साथ लिखिए, चाहे किसी भी तरह लिखिए, ये आपके ऊपर डिपेंड होगा। तो आने वाले समय में धीरे धीरे इस टॉपिक पर मैं वीडियो लाऊंगा। देखते रहिए gram panchayat chunav। Thank you.